हेलो दोस्तों, चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ siamp model का कंसील टैंक। आप इसे किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं, इसके इनलेट आउटलेट को, तो ये सभी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुँचती रहें। तो सबसे पहले आपको इसके ऊपर की प्लेट को खोल लेना है। प्लेट को खोलने के लिए आपको चारों स्क्रूज़ को खोलना है। ये पूरा थ्रेड सिस्टम होता है, इन्हें आपको घुमाकर खोल लेना है। एंड दोस्तों, जो ये siamp model का टैंक है, पहले Jaquar के साथ टाइप होकर सेल होता था, तो वो पार्टनरशिप अब ख़त्म हो गई है, तो इसकी सर्विस इजीली नहीं मिलती है, ना ही पार्ट्स मिलते हैं। तो इसके लिए लोग काफ़ी परेशान होते हैं। तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इसके सभी पार्ट्स मेरे पास अवेलेबल है और मार्केट रेट से काफ़ी सस्ते रेट में आपको प्रोवाइड करूँगा और बिल्कुल ओरिजिनल पार्ट आपको देने वाला हूँ। तो आप डायरेक्ट मुझसे कांटेक्ट करें, डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दूँगा, तो आप मुझे डायरेक्ट व्हाट्सएप पे मैसेज करें और बिल्कुल ओरिजिनल प्रोडक्ट आपको देने वाला हूँ। तो गाइज़, अब आपको क्या करना है, प्लेट को खोलने के बाद आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। अब ऊपर वाली प्लेट हटाने के बाद देखिए अंदर भी एक प्लेट आपको दिख रही होगी। इस प्लेट में दो लॉक्स दिए रहते हैं, इन्हें आपको स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से खोलना रहता है। दोनों लॉक्स को आपको ऊपर करना है सबसे पहले, फिर ये देखिए ऊपर की तरफ से आपको निकालना है, इसे बाहर की तरफ आप खींचेंगे, ये दोनों लॉक्स में से आप निकालिए इसे, तो आपकी जो प्लेट है वो बाहर आ जाएगी। अब प्लेट को निकालने के बाद सेकंड काम क्या करना है, ये आपका आउटलेट का लॉक होता है, इसे आपको निकालना है। इसे आप ऊपर की तरफ खींचेंगे तो आपका जो लॉक है बाहर आ जाएगा। उसके बाद आपको टैंक के पानी को बंद करना है, तो इसे जो है आपको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाना है। और अगर आप यहाँ से पानी बंद नहीं करते हैं, ऊपर एक एंगल कॉक देते हैं, तो वहाँ से भी आप पानी को बंद कर सकते हैं। अब इसके आउटलेट को हम निकालेंगे तो सबसे पहले आउटलेट को आपको ऊपर की तरफ खींचना है, फिर इसके बटन को पैरेलल डायरेक्शन में करके बाहर की तरफ निकालना है। इसे भी आपको सेम तरीके से निकालना है, दूसरे बटन को भी। दोनों बटन्स को निकालने के बाद आपको आउटलेट को बाहर निकाल लेना है। पहले आपको टैंक के अंदर ही इसे घुमा लेना है, फिर इसे बाहर की तरफ इस तरह से निकाल लीजिए। ये आपका आउटलेट बाहर आ गया। देखिए हार्डनेस कितनी ज़्यादा है इस पर। हार्डनेस की वजह से क्या है दोस्तों, हार्डनेस अगर इसके बॉटम पे जम जाती है तो जब भी आप फ्लशिंग करते हैं, ये देखिए इसके बॉटम पे पूरी हार्डनेस है। तो इसके आउटलेट के कैप को भी हम निकालेंगे। तो गाइस जो हमारा कैप है वो अंदर स्टक है हार्डनेस की वजह से, तो उसे हम वहीं क्लीन कैसे कर सकते हैं ये भी आपको बताता हूँ मैं। तो इसे हम वहीं पे क्लीन कर देंगे। उससे पहले आपको हार्डनेस इसकी बता देता हूँ मैं। ये देखिए, ये जो हार्डनेस है यहाँ पे आपका जो है साइफन रबर, वो साइफन रबर आके रुकता है जब जाके आपका पानी बंद होता है। तो ये पानी बंद इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि हार्डनेस पूरी जम गई है उस पर और साइफन रबर अच्छी तरह से फिक्स नहीं हो रहा है। तो इसे आपको क्लीन करना है। तो इस तरह से स्क्रू ड्राइवर से पहले इसकी हार्डनेस को क्लीन कर लेंगे हम। फिर ये देखिए साइफन रबर को क्लीन करना है आपको अच्छे से।
आप इसका एसिड वॉश करें तो वो अलग है।
ताकि ध्यान रहे इससे हमारा प्लास्टिक
तो इजीली इसी तरह से साइफन रबर आपका क्लीन हो जाता है।
एसिड वॉश से बचना चाहिए।
उसके बाद इसकी सेटिंग को आपको करना है।
बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है तो आप एसिड वॉश का इस्तेमाल कीजिए। अभी तो ये अच्छा चल रहा है, ठीक है। अगर आपको ये वाला अच्छा
ये जो आपका आउटलेट है, इसको आप अगर इसको नीचे कर देते हैं तो ये जो वाटर लेवल है आपका फ्लशिंग का वो फुल हो जाएगा।
की तरफ़ पानी भी
और यहीं पर आप इसे हाफ़ रखते हैं तो हाफ़ में रख दीजिए और इसको ऊपर कर देंगे तो वाटर लेवल आपका कम हो जाएगा। अब हमें इसके इनलेट को खोलना है तो इनलेट को खोलने के लिए सबसे पहले स्टॉप कॉक का जो नट है उसे लूज़ करिए और साथ ही में इसका जो इनलेट का चेक नट है इसे भी लूज़ करते चलिए। दोनों एक साथ लूज़ करेंगे जब जाके ही आपका इनलेट खुलेगा, नहीं तो नहीं खुलेगा ये। तो दोनों को साथ में लूज़ करते चलिए
और प्लास का नट के साथ साथ प्लास्टिक का नट भी ढीला करना पड़ेगा, तभी आपका वाटर इनलेट निकलेगा।
और लूज़ करने के बाद आपका जो इनलेट है वो बाहर आ जाएगा, उसको बाहर की तरफ लॉक में से निकालना है आपको। और लूज़ होने के बाद स्टॉप कॉक के नट को आपको पूरा खोल लेना है। ये इस तरह से लॉक में से आपको बाहर निकाल के इनलेट को निकालना है।
इस तरह इस तरह करने का
पहले इसे आगे की तरफ ले जाइए, फिर इसका फ्लोटिंग वॉल आपका जो है इजीली बाहर आ जाएगा।
बाहर निकाल लीजिए इनलेट है, ठीक है।
ये देखिए कितनी ज़्यादा हार्डनेस हमारे इनलेट पे है, जिससे इसका फ्लोटिंग सिस्टम वर्क नहीं कर रहा है, ऊपर नीचे अच्छे से नहीं हो रहा है। तो फ्लोटिंग सिस्टम वर्क ना करने से इसका जो पानी का कट होना चाहिए वो नहीं हो रहा है। तो इसे आपको किस तरह से रिपेयर करना है वो बताने वाला हूँ। ये चेक नट है, इसे आपको खोलना है सबसे पहले।
टाइट करने का तो आप इसको पहले
फिर चेक नट के बाद इसे बाहर निकाल लेना है आपको।
ये हमारा ठीक है, अभी
फिर इसके अंदर आपको फ़िल्टर मिलेगा।
तो पूरा अंदर ठोक के आप बाहर निकाल लीजिए।
ये फ़िल्टर का पूरा कचरा आपको क्लीन करना है अच्छे से।
ठीक है,
फिर अब इसके डायफ्राम को हमें खोलना है, तो उसके लिए आपको इसे पहले स्टिक में से निकालना पड़ेगा। और स्टिक में से निकालने के बाद आपको इसे ऊपर की तरफ उठाना है, तो आपका जो लॉकिंग सिस्टम है ये पूरा बाहर हो जाएगा।
ऊपर की तरफ़ करेंगे
ये इस तरह से आपका लॉकिंग सिस्टम बाहर हो गया।
ये हमारा पाइप।
फिर आपको ये पीछे वाइट कलर का जो नट दिख रहा है इसे आपको खोलना है। इसके अंदर ही हमारा डायफ्राम होता है, तो इसे खोल लीजिए। देखिए डायफ्राम पे भी कितनी ज़्यादा हार्डनेस है। तो दोस्तों हार्ड वाटर की वजह से जो है जो कंसील्ड टैंक होते हैं ये वर्किंग करना बंद कर देते हैं। पूरा जो इनका मैकेनिज्म रहता है वो उस पर हार्डनेस जम जाती है, जिससे वर्किंग नहीं कर पाते हैं। तो इसके लिए इसकी आपको टाइम टू टाइम सर्विस करवाते रहना चाहिए, या तो आप इसे खुद भी कर सकते हैं। मैंने बहुत ईजी वे में आपको समझाया है। और अगर आप सर्विस नहीं करवाना चाहते हैं, नहीं करना चाहते, तो आप सॉफ्टनर का यूज़ कर सकते हैं। आपकी टंकी के यहाँ एक सॉफ्टनर लगवा लीजिए, जिससे आपका हार्डनेस का लेवल कम हो जाएगा। तो इसे हमें हार्पिक में अच्छी तरह से क्लीन करना पड़ेगा सभी पार्ट्स को। तो देखिए जो हमारा कैप था आउटलेट का, उसके अंदर भी मैंने हार्पिक अच्छी तरह से लगा दिया है, जिससे इसका बॉटम पे जो हार्डनेस जमी वो पूरी क्लीन हो जाए। और इनलेट के जो मैंने सभी पार्ट्स खोले थे उन्हें भी मैंने हार्पिक के अंदर गला दिया है, जिससे इसकी हार्डनेस सारी रिमूव हो जाए।
देखिए हार्पिक का कलर चेंज हो रहा है, इसका मतलब हार्डनेस रिमूव हो रही है। अब इसकी बॉडी के ऊपर से भी हमें हार्डनेस हटाना है, तो हार्डनेस आप इस तरह से हटा सकते हैं। तो इसकी बॉडी को आपको फ्री करना है, पूरा फ्लोटिंग सिस्टम जो है इसका अच्छी तरह से वर्क करना चाहिए। तो इसके हार्डनेस को इस तरह से ठोक ठोक के आपको निकाल लेना है। तो इसे आपको अंदर से भी अच्छी तरह से क्लीन करना पड़ेगा। ऊपर की हार्डनेस तो हमने रिमूव कर दी है, अब इसे अंदर से भी हमें अच्छी तरह से क्लीन करना है। तो इसका फ्लोटिंग सिस्टम को हम अलग कर लेंगे, जिससे क्या है हार्डनेस जो है अंदर की तरफ जो रहेगी उसे भी हम अच्छे से क्लीन कर सकें। तो पहले आपको ऊपर की हार्डनेस जितनी निकल रही है उसे निकाल लेना है। अब इसे अंदर से क्लीन करने के लिए सबसे पहले स्टिक को आपको बाहर निकाल लेना है और फ्लोटिंग सिस्टम आपका पूरा बाहर आ जाएगा। तो इसको ठोक कर अच्छी तरह से निकाल लीजिए। ये देखिए, निकालने के बाद इसकी हार्डनेस देखिए आप, तो पूरा इनलेट पर कितनी ज़्यादा हार्डनेस है, इसमें भी पूरी हार्डनेस लगी हुई है। तो पूरी हार्डनेस को अच्छी तरह से रिमूव करना है, जब जाके ये वर्किंग करेगा। तो वापस से इसे हम ठोकेंगे तो पूरी हार्डनेस जो है खिरना स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आपके पास एसिड है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं इसको रिमूव करने के लिए। अब इतनी हार्डनेस में कोई भी प्रोडक्ट आपका किसी भी कंपनी का वर्क नहीं कर सकता दोस्तों। तो हार्डनेस के लिए आपको सॉफ्टनर का यूज़ करना ही चाहिए, जिससे क्या है प्रोडक्ट की लाइफ आपकी बढ़ जाती है। तो इसको आपको पूरा क्लीन करना है। अगर हार्डनेस रहेगी तो वापस से आपको टैंक के अंदर लीकेज का इशू आएगा या फिर पानी ओवरफ्लो होगा। तो दो से तीन मंथ के अंदर इसकी सर्विस करवाते रहिए तो प्रोडक्ट आपका अच्छी तरह से वर्किंग करेगा। अब इनलेट को क्लीन करने के बाद इसे वापस से हम अरेंज करेंगे। तो सबसे पहले आपको स्टिक को वापस लगाना है। तो देखिए फ्लोटिंग सिस्टम इसका प्रॉपरली वर्किंग कर रहा है। अब इसके जो इनलेट के पार्ट्स थे उसे हम क्लीन करके इसे वापस से लगाएंगे। तो हार्पिक में हमने अच्छी तरह से उन्हें साफ़ कर लिए हैं। अब इसे वापस से हम लगा रहे हैं। और इसका जो डायफ्राम है वो मैं नया यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि वो ख़राब हो गया था। ये डायफ्राम भी अगर आपको चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। देखिए इसके अंदर लॉक सिस्टम दिख रहा है आपको, इसको इस तरह से लगाना होता है आपको। फिर देखिए बॉडी के अंदर आपको लॉक का गैप दिख रहा है, उसके अंदर ये ब्लू कलर का लॉक को फिक्स कर दीजिए।
जिससे आपका जो डायग्राम सही प्लेस पे लगेगा। अब इसको लगाने के बाद आपको कैप को लगाना है वाइट वाली, और इस तरह से आपको थंब से प्रेस करके रखना है, जिससे आपका जो डायग्राम है वो अंदर से घूमेगा नहीं। तो इसे आपको अच्छे से टाइट करना है और इसे टाइट करने के बाद वापस से इस लॉक को आपको लगाना है। इसे भी आपको अच्छी तरह से क्लीन करके वापस से लगाना है। हार्पिक में मैंने सभी चीज़ें साफ़ करी हैं। ये होल भी आपका ओपन होना चाहिए, क्लोज़ नहीं होना चाहिए। अब वापस से इसको स्टिक के अंदर लगा दीजिए। इसी से आपका डायग्राम जो है ओपन और क्लोज़ होता है। जब ये ऊपर जाता है तो आपके पानी को कट कर देता है और नीचे आता है तो आपको पानी आना वापस से स्टार्ट हो जाता है। तो प्रॉपरली वर्किंग कर रहा है ये। अब इसके बाकी के पार्ट्स को हम लगाएंगे। तो सबसे पहले इस फ़िल्टर को आपको लगा देना है, जिससे आपका जो कचरा है आगे नहीं जाता है, यहीं पे जो रहता है रुक जाता है। और इसको लगाने के बाद इसके आगे के चेकनट को लगा दीजिए। तो ये आपका इनलेट जो है पूरा कंप्लीट हो गया है। तो इसे हम वापस टैंक के अंदर लगा के चेक करते हैं। तो ये देखिए आपको स्टैंड दिख रहा है, इसी के अंदर आपको लगाना है। उससे पहले आपको जो वाइट वाला लॉक निकाला था आपने उसे भी लगाना है साथ में। ये स्टैंड के अंदर हम इसको फिक्स करेंगे। देखिए जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ उसी तरह से आपको टैंक के अंदर इनलेट को लगाना है। तो इजीली आपका इनलेट जो है बॉडी के अंदर चला जाएगा टैंक की। फिर इसके अंदर फिक्स करने के बाद वाइट वाले नट को आपको पहले टाइट करना है, थोड़ा पूरा टाइट नहीं करना है, नहीं तो आपका जो स्टॉप कॉक का नट है वो इसमें टाइट नहीं होगा। तो दोनों को धीरे धीरे टाइट कर दिए, जैसे हमने स्टार्टिंग में खोला था वैसे आपको दोनों को भी टाइट करना है, क्योंकि जैसे आप वाइट वाला नट को टाइट करते हैं तो ये स्टॉप कॉक थोड़ा सा लूज़ हो जाता है टाइट होने के लिए। तो ये प्रॉपरली वर्किंग कर रहा है अंदर फ्लोटिंग सिस्टम इसका। अब इसके पानी को हम स्टार्ट करके देखेंगे तो हार्डनेस की वजह से ये भी हार्ड हो जाता है। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप टैंक के ऊपर एक एंगल कॉक लगवाएं, जिससे आपका जो टैंक में जब लीकेज वगैरह आए, जब तक कोई ठीक करने नहीं आता है तो आप वहां से पानी को बंद कर सकते हैं। तो देखिए मैंने स्टॉप कॉक से पानी को चालू कर दिया और टैंक के अंदर पानी आना स्टार्ट हो गया है। अब इसके फ्लोटिंग सिस्टम को ऊपर करके देखूंगा मैं पानी बंद हो रहा है या नहीं। तो देखिए जैसे ही मैंने फ्लोटिंग बॉल को ऊपर करा तो टैंक के अंदर पानी आना बंद हो गया, मतलब इनलेट हमारा प्रॉपरली वर्किंग कर रहा है। अब इसके आउटलेट को जो है हमें अच्छी तरह से क्लीन करके लगाना है। सेम जैसे इनलेट की हमने क्लीनिंग करी थी वैसी आउटलेट की भी करना है।
वो भी चल पड़ी एकदम
तो इसमें भी मैं हार्पिक का यूज़ कर रहा हूँ,
उससे क्या है वो
जिससे क्या है इसके हार्डनेस जो है रिमूव हो जाएगी और प्रॉपरली वर्किंग करना स्टार्ट कर देगा।
हाँ शायद उसी से तेज़ी से बढ़ रही है
तो आउटलेट को मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। अब इसे टैंक के अंदर मैं वापस लगाऊंगा। तो ये वाटर लेवल भी मैंने फुल कर दिया है। आप भी इसी तरह से इसको लगाएं टैंक के अंदर तो ये आपका जो आउटलेट है वो ईजीली फिट हो जाएगा। अब इसे टैंक के अंदर फिक्स करने से पहले इसके फ्लशिंग बटन्स को आपको लगाना है। दोनों हैंडल्स को आपको जो देखिए लॉक दिख रहा है, ये नीचे वाला लॉक है, इसके अंदर आपको इस तरह से इसे लगाना है और ऊपर की तरफ कर देना है, तो आपका जो लॉक है फिक्स हो जाएगा। सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी आपको लगाना है।
तो इससे पहले आप इधर भी कर लो।
पहले आपको लॉक के अंदर इसको फिक्स करना है नीचे वाले, और इसको ऊपर की तरफ करना है, तो आपको जो आउटलेट है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा।
खोलो कवर को।
अब इसे आपको इसके अंदर लगा देना है जो हमारा कैप है अंदर का।
और हमारे लाइट के
अब वापस से हम पानी को स्टार्ट करेंगे, कहीं हमारे आउटलेट में से लीकेज तो नहीं आ रहा है, ये भी चेक हो जाएगा।
देख सकते हैं आप
तो ये पानी आना स्टार्ट हो गया हमारे टैंक के अंदर।
ठीक है। अभी क्या है?
अब देखिए पानी हमारा टैंक के अंदर फिल हो रहा है, बाकी कोई लीकेज नहीं है, मतलब आउटलेट भी हमारा प्रॉपरली वर्किंग कर रहा है। ये पूरा इनलेट भी हमारा कट होने वाला है, पानी पूरा भराने वाला है उसके अंदर।
पानी कट होता है तो
तो दोनों चीज़ें हमारी चेक हो जाएंगी अच्छे से।
इनलेट पूरा ही ये चेक करना है।
देखिए दोस्तों हमारा जो टैंक है पूरा भरा गया है, इनलेट प्रॉपरली कट हो चुका है, आउटलेट में से भी कोई लीकेज नहीं है। तो ये जो प्रॉपरली वर्किंग हमारा टैंक अब कर रहा है,
देख सकते हैं।
आपको वापस एक बार दिखा देता हूँ। देखिए टैंक पूरा भरा हुआ है, बाकी कोई लीकेज नहीं है।
इनलेट में तो अब हम इसको
तो अब हम इसे वापस से फिट कर देते हैं। तो इसका जो लॉक है आउटलेट का वो हैंडल्स के पीछे लगता है दोस्तों इस तरह से।
वापस लगा लेंगे। ठीक।
और इस लॉक को लगाने के बाद आपको जो है प्लेट को लगाना है फ्लशिंग बटन्स वाली।
ये पानी जिससे आता है।
और ये जो प्लेट है आपकी बटन के अंदर लगना चाहिए प्रॉपरली, जब जाके आपकी फ्लशिंग होगी।
ठीक है तो सबसे पहले आपको ये ऊपर के
तो पहले आपको ऊपर के लॉक्स को बिठाना है इसके अंदर, इस तरह से लॉक्स में प्लेट को आपको लगाना है।
इस तरह नॉर्मली आप इसे लगाएंगे।
फिर नीचे वाले लॉक्स को लॉक कर दीजिए,
ठीक है, ये भी लगा
तो आपकी जो प्लेट है वो फिक्स हो जाएगी।
प्लेट को
अब इसके ऊपर के प्लेट को आपको लगाना है।
ऊपर से ये
और बहुत सारे लोगों को ये इशू आता है कि उनकी जो फ्लशिंग प्लेट रहती है वो टूट जाती है, तो उसके लिए भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, वो भी मैं आपको अवेलेबल करके दूंगा। तो अब दोनों साइड के स्क्रूज़ को आपको अच्छी तरह से टाइट कर देना है और हमारा जो कंसील्ड टैंक है वो पूरा रिपेयर हो चुका है दोस्तों। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो, सपोर्ट करो आपके भाई को, ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। और दोस्तों मैं एक बाथरूम डिज़ाइनर भी हूँ, जिस किसी को भी अपना बाथरूम को डिज़ाइन करवाना हो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप सिर्फ मुझे अपना एरिया बता दीजिए कितने एरिया में आप बाथरूम बना रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको पूरा प्लान बना के दे दूँगा।
आपको
एंड गाइज ये हमारा टैंक तो हो गया कंप्लीट। अब इसका जो फ्लशिंग बटन है इसका आपको ध्यान रखना है, इसे आपको बाहर की तरफ नहीं छोड़ना है, इसे प्रॉपरली आपको अंदर लगाना है, ना ज़्यादा टाइट करना है ना ज़्यादा लूज़ छोड़ना है। अगर आप इसे बाहर की तरफ लूज़ छोड़ देंगे तो जब आप प्लेट लगाएंगे तो ऑटोमेटिकली प्रेस होंगे और आपके जो सीट में लीकेज आना स्टार्ट होगा। तो आपको अच्छे से इसको लगाना है जिससे जो है प्लेट लगाएं जब ये प्रेस नहीं हो।
उसको देखो आरपीएम बढ़ता है शायद वॉच टाइम से।
तो देखिए आपको वीडियो के अंदर लेंथ दिख रही होगी, कम से कम इतनी लेंथ आपको छोड़ना है। अब लास्ट में इसकी प्लेट को लगा देना है।
यहाँ देखिए इसके दो
प्लेट के अंदर देखिए नीचे आपको दो लॉक्स दिख रहे हैं, तो इसे आपको नीचे की तरफ से लगाकर ऊपर की तरफ उठाना है तो आपकी जो प्लेट है वो लॉक हो जाएगी।
ये देख सकते हैं।
तो गाइज़ वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और किसी भी तरह का डाउट है तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं, डायरेक्ट मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और आपको किसी भी तरह के स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत है तो जेन्युइन पार्ट्स, ओरिजिनल कंपनी का ब्रांड का पार्ट्स आपको दूंगा। उससे सस्ता पार्ट आपको कहीं भी नहीं मिलेगा क्योंकि होलसेल वाले रेट में आपको मैं रिटेल में देने वाला हूँ। तो थैंक यू गाइज, ऐसे ही आप सपोर्ट करते रहिए।